Hello friend, GK apex में आपका स्वागत है। आज का यह वीडियो budget पर आधारित है। हाल ही में 1 फरवरी को वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए budget पेश किया गया। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से budget के इतिहास, budget में शामिल आंकड़ा, budget के संगठक, budget के प्रकार, अंतरिम budget एवं इससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु को समझेंगे। सबसे पहले समझेंगे budget क्या है। जिस प्रकार से हम अपने खर्चे के लिए budget बनाते हैं, उसी प्रकार से सरकार भी अपने खर्च, आय व्यय का लेखा जोखा बनाती है, जिसे budget कहते हैं। आम भाषा में आने वाला साल के लिए कमाई और खर्चे की योजना को ही budget कहते हैं। चलिए इसे और अच्छी तरह समझते हैं। सामान्यतः budget एक वित्तीय वर्ष में सरकार के होने वाले अनुमानित आय एवं विभिन्न प्रस्तावित योजनाओं पर होने वाले अनुमानित व्यय का विवरण होता है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, budget एक सरकारी दस्तावेज होता है जिसमें सरकार की आमदनी और खर्च का ब्यौरा होता है। चलिए इसे ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। देखिए, budget जो है अनुमानित आय एवं अनुमानित व्यय का विवरण होता है। ओके फ्रेंड्स, budget शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा के बोजेट या बोगेट से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ चमड़े का थैला अथवा बटुआ होता है। budget शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो फ्रेंच भाषा। आपको इसको ध्यान रखना है। budget शब्द का उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं किया गया है। संविधान में इसका उल्लेख अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है, budget शब्द का उल्लेख किस रूप में किया गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण। कहाँ किया गया है? अनुच्छेद 112 में। इसे याद करने का आसान तरीका है, 12 वार्षिक, दोनों को जोड़ के याद रखिए। राज्य के लिए वार्षिक वित्तीय विवरण का वर्णन अनुच्छेद 202 में है, तो आपको ध्यान रखना है। संसद में budget धन विधेयक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। धन विधेयक का वर्णन अनुच्छेद 109 एवं 110 में है। 109 में धन विधेयक से संबंधित विशेष प्रक्रिया का वर्णन है, जबकि अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा है। तो आपको दोनों याद रखना है। कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह लोकसभा अध्यक्ष तय करता है। आइए समझते हैं संसद में budget धन विधेयक के रूप में प्रस्तुत क्यों किया जाता है। सरकार को विभिन्न मदों से प्राप्त होने वाली धन संचित निधि में जमा होता है। जब सरकार को धन की आवश्यकता होती है तो वह संचित निधि से धन निकालता है। इसके लिए संसद में बिल पेश किया जाता है, जिसे धन विधेयक कहते हैं। अतः इस आधार पर हम कह सकते हैं कि budget संसद में धन विधेयक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह लोकसभा अध्यक्ष तय करता है। यहाँ से प्रश्न आते हैं, इसे ध्यान रखिए। budget सरकार की राजकोषीय नीति का एक लेखा पत्र होता है। आइए इसे समझते हैं। सरकारी खर्च का नियंत्रण एवं विकास की गति को बढ़ावा देने के लिए दो प्रकार की नीति अपनाई जाती है।
एक मौद्रिक नीति जो आरबीआई बनाती है, दूसरा राजकोषीय नीति जो सरकार बनाती है। यहाँ से प्रश्न आते हैं, दोनों को ध्यान रखिए। मौद्रिक नीति आरबीआई बनाती है, राजकोषीय नीति सरकार बनाती है। राजकोषीय नीति का एक ही उद्देश्य है, सरकारी खर्च का नियंत्रण करना एवं विकास की गति को बढ़ावा देना। सेम budget का भी यही उद्देश्य है। budget सरकार की राजकोषीय नीति का एक लेखा पत्र होता है। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए। budget में 3 साल के आंकड़े को शामिल किया जाता है। पिछले साल के वास्तविक आंकड़ा, वर्तमान साल के अस्थायी या संशोधित आंकड़ा, अगले साल की अनुमानित आंकड़ा। देखिए, वर्तमान में फाइनेंशियल ईयर 2019-20 चल रहा है। यह फाइनेंशियल ईयर 31 मार्च 2020 को समाप्त हो जाएगा। 1 अप्रैल से 2020-21 के लिए फाइनेंशियल ईयर शुरू हो जाएगा। देखिए, जब फाइनेंशियल ईयर समाप्त हो जाता है तो यह स्पष्ट हो जाता है कि आमदनी कितना हुआ और खर्च कितना हुआ। ऐसी स्थिति में हमें वास्तविक आंकड़ा प्राप्त हो जाती है। अभी वर्तमान में यह चालू वित्तीय वर्ष है 2019-20 का, कितना आमदनी होगा और कितना खर्च होगा यह 31 मार्च 2020 को पता चलेगा। ऐसी स्थिति में इसे अस्थायी आंकड़ा या संशोधित आंकड़ा कहते हैं। तीसरा, जब हम budget पेश करते हैं तो हमेशा अनुमानित आय और अनुमानित व्यय का ब्यौरा होता है। तो याद रखिए, आने वाले साल के लिए जो budget पेश किया जाता है उसमें अनुमानित आय एवं अनुमानित व्यय का आंकड़ा होता है। तो यहाँ से ध्यान रखिए। ओके फ्रेंड्स, आइए समझते हैं budget के संगठक के बारे में। चलिए इसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। देखिए, कांसा का नाम आपने सुना होगा। कांसा में क्या होता है? तांबा और टीन। तो कांसा के संगठक कौन हुआ? तांबा और टीन। ठीक उसी प्रकार budget के संगठक समझते हैं। देखिए, सबसे पहले कुल प्राप्ति और कुल खर्च का ब्यौरा जो है budget कहलाता है। अब कुल प्राप्ति कहाँ कहाँ से होता है उसे समझेंगे, कुल खर्च कहाँ कहाँ होता है उसे समझेंगे। सबसे पहले समझेंगे कुल प्राप्ति के बारे में। कुल प्राप्ति का दो हेड है, एक है राजस्व प्राप्ति, दूसरा है पूंजीगत प्राप्ति। राजस्व प्राप्ति में एक है कर राजस्व, दूसरा है गैर कर राजस्व। कर राजस्व में कौन है? तो प्रत्यक्ष कर है एवं अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर क्या होता है? जैसे हम इनकम टैक्स भरते हैं तो क्या हुआ? प्रत्यक्ष कर, क्योंकि इसमें सरकार और जो टैक्स दाता है उसका सीधा संपर्क होता है। दूसरा होता है अप्रत्यक्ष कर, जैसे जीएसटी क्या है? एक अप्रत्यक्ष कर है। उत्पाद शुल्क अप्रत्यक्ष कर है, बिक्री कर अप्रत्यक्ष कर है, क्योंकि इसमें उत्पादित वस्तु पर जो टैक्स लगता है वह कोई व्यक्ति या संस्था देती है, लेकिन वह टैक्स आम जनता पर लाद दिया जाता है। तो यहाँ पे टैक्स दाता और सरकार के बीच सीधा संबंध नहीं होता है। जिसमें सरकार और टैक्स दाता के बीच सीधा संबंध होता है उसे प्रत्यक्ष कर कहते हैं। जिसमें टैक्स दाता एवं सरकार के बीच सीधा संबंध नहीं होता है उसे अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। तो राजस्व प्राप्ति में प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर से आता है। दूसरा, गैर कर राजस्व, जैसे ब्याज से प्राप्त धन। मान लीजिए भारत किसी को ऋण देता है तो ऋण पर जो ब्याज प्राप्त होती है वह गैर राजस्व होता है। राजकीय संपत्ति, देखिए किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु के बाद उसकी संपत्ति को क्लेम करने वाला यदि कोई नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में सारा धन राज को चला जाता है। ऐसे धन को राजकीय परिसंपत्ति कहते हैं। यह सभी गैर राजस्व के अंतर्गत आता है। तीसरा, लाभांश। देखिए बहुत सारी कंपनी सरकार को लाभांश देती है, आरबीआई भी लाभांश देती है, तो ये भी क्या है? गैर कर राजस्व है। अनुदान, कोई यदि ग्रांट देता है, कोई उपहार देता है, ये सभी क्या है? गैर कर राजस्व है। जुर्माना, यदि कोई नियम है उसको कोई तोड़ता है तो जुर्माना लगाया जाता है, तो यह क्या है? गैर कर राजस्व है। उसी प्रकार कोर्ट फीस जो लीगल होता है, आरटीआई फीस, ये सभी क्या है? गैर कर राजस्व है। तो कर राजस्व में कौन कौन आ गया? प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर। गैर कर राजस्व में क्या आ गया? ब्याज से प्राप्त धन, राजकीय परिसंपत्तियां, लाभांश, अनुदान, उपहार, जुर्माना, कोर्ट फीस, आरटीआई। अब चलिए समझते हैं पूंजीगत प्राप्तियां। देखिए सरकार द्वारा लिया गया ऋण, मान लीजिए आरबीआई से ऋण लेता है या विदेशों से ऋण लेता है, जैसे विश्व बैंक हो गया, आईएमएफ हो गया, तो ये ऋण जो है पूंजीगत प्राप्तियां कहलाती है। ठीक उसी प्रकार सरकार द्वारा दिए गए ऋण की वापसी, जैसे मान लीजिए सरकार किसी राज्य को ऋण देती है, वापस वह राज्य जो है सरकार को कर देती है ऋण, तो ऐसे संपत्ति को क्या बोलते हैं? पूंजीगत प्राप्तियां। तीसरा, लघु बचत योजना, जैसे आपने नाम सुना होगा सुकन्या समृद्धि योजना, तो ये क्या है? लघु बचत योजना है। ऐसी योजना पूंजीगत प्राप्तियां के अंतर्गत आती है। विनिवेश, देखिए कई बार सरकार जो है अपनी हिस्सेदारी जो है बेचती है, तो उससे जो प्राप्त संपत्ति होती है उसे विनिवेश कहते हैं। तो आपको याद रखना है पूंजीगत प्राप्ति में कौन कौन आ गया? सरकार द्वारा लिया गया ऋण, सरकार द्वारा दिए गए ऋण की वापसी, लघु बचत योजना, विनिवेश, ये सभी पूंजीगत प्राप्तियों में आ गया। अब देखते हैं राजस्व व्यय एवं पूंजीगत व्यय। देखिए राजस्व व्यय में क्या क्या आता है? ब्याज भुगतान, भारत सरकार को सबसे बड़ा खर्च जो है ब्याज भुगतान पे किया जाता है। अगर आईएमएफ एवं विश्व बैंक से लोन लिया है तो भारत को ब्याज देना पड़ेगा, तो सबसे ज्यादा खर्च जो है ब्याज भुगतान पे होता है। रक्षा, कर्मचारियों को वेतन, अनुदान, सब्सिडी, इसका परिभाषा इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। ऐसा खर्च जिससे सरकार की संपत्ति का निर्माण नहीं होता है।
और सरकार को चलाने के लिए ऐसा खर्च करना जरूरी होता है। ऐसे खर्च को राजस्व व्यय कहते हैं। दूसरा, ऐसा खर्च जिसमें सरकार की संपत्ति का निर्माण होता है उसे पूंजीगत व्यय कहते हैं, जैसे सड़क, स्कूल, अस्पताल, बांध आदि का निर्माण, सागरमाला, भारतमाला प्रोजेक्ट, ये सभी क्या है? पूंजीगत व्यय है। तो आपको इसे ध्यान से याद रखना है। budget से प्राप्त सरकार के आय एवं व्यय का प्रबंधन तीन माध्यम से होता है। पहला संचित निधि, दूसरा लोक लेखा, तीसरा आकस्मिक निधि। चलिए एक एक कर इसे समझते हैं। पहला समझते हैं संचित निधि। इसका वर्णन अनुच्छेद 266 पे है, तो आप इसे याद रखें क्योंकि यहाँ से प्रश्न आते हैं। इसमें भारत सरकार की सभी राजस्व प्राप्तियां जैसे प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर, गैर राजस्व कर, सभी प्राप्तियां जो है संचित निधि में शामिल होती है। दूसरा, भारत सरकार द्वारा लिया गया ऋण, जैसे आरबीआई से जो लिया गया ऋण है या विदेशों से लिया गया ऋण है, सभी संचित निधि में जमा होता है। तीसरा, ऋण अदायगी के माध्यम से सरकार को प्राप्त धन। मान लीजिए भारत सरकार किसी राज्य या देश को ऋण देता है तो उससे जो ब्याज मिलता है तो प्राप्त होने वाला धन जो है संचित निधि में जमा होता है। तो आपको याद रखना है जितनी भी सरकार को धन प्राप्त होता है कहाँ जमा होता है? संचित निधि में। संचित निधि का वर्णन कहाँ है? अनुच्छेद 266। अगला है लोक लेखा। इसमें सार्वजनिक धन शामिल होता है। सार्वजनिक धन में कौन कौन आता है? बचत बैंक जमा, भविष्य निधि जमा, डाक जमा, राष्ट्रीय बचत लघु निधि, ये सभी क्या है? सार्वजनिक धन। इसका वर्णन जो है अनुच्छेद 266 में है। आकस्मिक निधि का वर्णन अनुच्छेद 267 में किया गया है। इस निधि का उपयोग राष्ट्रपति की सहमति से आकस्मिक खर्चों के लिए किया जाता है। आकस्मिक खर्चे का मतलब होता है जैसे कभी कभी देखते हैं प्राकृतिक घटना जैसे बाढ़, भूकंप, ऐसी स्थिति में जो खर्च होता है वो आकस्मिक निधि से होता है। यहाँ एक बात ध्यान रखिए, संचित निधि से धन निकालने के लिए सरकार को संसद की मंजूरी लेना आवश्यक होता है, जबकि लोक लेखा और आकस्मिक निधि से धन निकालने के लिए संसद की मंजूरी लेना आवश्यक नहीं होता है। आइए अब समझते हैं budget के प्रकार। पहला है आम budget या केंद्रीय budget. budget शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है। इसका उल्लेख जो है वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में अनुच्छेद 112 में किया गया है, लेकिन बोलचाल की भाषा में इसे आम budget या केंद्रीय budget कहते हैं। वर्तमान समय के आम budget या केंद्रीय budget जिसमें सरकार की वित्तीय वर्ष की आय एवं व्यय का लेखा जोखा होता है, इसे आम budget या केंद्रीय budget कहते हैं। आपको याद रखना है वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से शुरू होता है तथा 31 मार्च को समाप्त होता है। दूसरा है निष्पादन budget. चालू वित्तीय वर्ष, जैसे वर्तमान में चालू वित्तीय वर्ष क्या है 2019-20 के परिणामों को आधार मानकर अगले वर्ष के लिए बनाए जाने वाले budget को निष्पादन budget कहते हैं, अर्थात परफॉर्मेंस budget कहते हैं। तो परफॉर्मेंस budget का निर्माण किस पर होता है? चालू वित्तीय वर्ष के परिणामों के आधार पर।
विश्व में सर्वप्रथम निष्पादन budget की शुरुआत संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई थी, जबकि भारत में इसकी शुरुआत 1969 में हुई थी। तो सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए। अगला है शून्य आधारित budget. शून्य आधारित budget में प्रत्येक कार्य का निर्धारण शून्य आधार पर किया जाता है, अर्थात पुराने वर्षों के व्ययों पर विचार नहीं किया जाता है, न ही उनमें कुछ सुधार किया जाता है, बल्कि नए वर्ष के लिए नए सिरे से budget तैयार किया जाता है। इस budget को सूर्य अस्त budget भी कहा जाता है। शून्य आधारित budget का जन्मदाता पीटर ए पायर को माना जाता है। इस budget का सर्वप्रथम प्रयोग 1973 में अमेरिका के जॉर्जिया प्रांत के budget में तत्कालीन गवर्नर जिमी कार्टर द्वारा किया गया था। बाद में 6 साल बाद इसे अमेरिका के राष्ट्रीय budget में शामिल किया गया। भारत में सर्वप्रथम शून्य आधारित budget को CSIR अर्थात Council of Scientific and Industrial Research ने लागू किया। उसके बाद 1987-88 में सभी मंत्रालय एवं विभागों में लागू हो गया। इस budget को सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश ने अपनाया। भारत में पहला शून्य आधारित budget राजीव गांधी ने पेश किया था। ओके फ्रेंड्स, अगला है परिणामोन्मुखी budget अर्थात आउटकम budget. यह एक परिणाम लक्षित budget होता है जिसमें सरकार द्वारा घोषित विभिन्न योजनाओं को पूरा करने के लिए तिमाही समीक्षा की जाती है। इससे योजनाओं को और अधिक बेहतर बनाने में मदद मिलती है। चलिए इसे समझते हैं। देखिए, यहाँ सरकार की कई योजनाएं हैं, जैसे मिड डे मील योजना, मध्याह्न भोजन योजना जो 1995 में शुरू किया गया, मनरेगा जिसको पूर्व में नरेगा कहते थे, 2006 में नरेगा को शुरू किया गया था, लेकिन 2009 में इसे मनरेगा नाम दिया गया। इसे याद करने का आसान तरीका है, देखिए 6 को उल्टा कीजिए तो 9 बन जाएगा, तो आप यहाँ से याद रखिए। दूसरा याद रख सकते हैं न और न, यहाँ से याद रखिए, ठीक है। अगला है make in India, digital India, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ये सरकार की योजना है। इस पर ऑलरेडी खर्च एलोकेट किया जाता है, लेकिन क्या होता है कि यदि इस योजना को पूरा करने के लिए देर होती है, ऐसे में सरकार की budget जो है वो बढ़ जाती है। तो इनसे बचने के लिए सरकार जो है आउटकम budget पेश करता है, जिसमें प्रत्येक तिमाही में इसकी समीक्षा की जाती है कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। ओके फ्रेंड्स, भारत का पहला परिणामोन्मुखी budget अर्थात आउटकम budget 2005 में पी चिदम्बरम ने पेश किया था। तो आपको यहाँ से याद रखना है P5, 2005 में पी चिदम्बरम द्वारा पेश किया गया था। तो आपको समझ में आ गया होगा। अगला है लैंगिक budget. ऐसा budget जिसमें संसाधन एवं कार्यों का आवंटन लिंग के आधार पर किया जाता है, लैंगिक budget कहलाता है। इसमें खासकर महिलाओं एवं शिशुओं के विकास, कल्याण और सशक्तिकरण से संबंधित उन तमाम योजनाओं और कार्यक्रम के लिए प्रतिवर्ष budget में एक निर्धारित राशि की व्यवस्था सुनिश्चित की जाती है, जैसे निर्भया कोष, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। इसे ध्यान में रखिए।
सर्वप्रथम लैंगिक budget 2006-7 में पेश किया गया था। अब देखिए, budget के इसके अलावा भी कई रूप हो सकते हैं, जैसे घाटे की budget, अतिरेक budget, संतुलित budget. देखिए, जब सरकार की व्यय आय से अधिक हो तो इस अवस्था में कैसा budget होगा? घाटे की budget. मान लीजिए कि सरकार को 100 रुपये का आमदनी होती है और व्यय कितना है 120 रुपया, तो यहाँ पे व्यय कितना अधिक हुआ? 20 रुपया। तो ऐसे budget जिसमें व्यय अधिक हो आय कम हो, घाटे की budget कहते हैं। याद रखिए, भारत में हमेशा घाटे की budget पेश किया जाता है। घाटे की budget विकासशील देश के लिए अच्छा माना जाता है। जैसे मान लीजिए कि 100 रुपये का आपने budget बनाया लेकिन खर्च आपने 90 किया तो 10 रुपये आपका बच गया। लेकिन यदि 100 से अधिक हुआ तो समझिए कि उस देश के विकास के लिए अच्छा खर्च हुआ। तो घाटे की budget जो है हमेशा विकासशील देश के लिए अच्छा माना जाता है। दूसरा, अतिरिक्त budget. जैसे मान लीजिए कि व्यय जो है कम हो आय अधिक हो, जैसे 100 रुपये आय है और व्यय जो है 90 रुपया है, तो यहाँ पे क्या हुआ, आय अधिक हो गया और व्यय कम हो गया। तो ऐसे budget को अतिरिक्त budget या सरप्लस budget कहते हैं। तीसरा, संतुलित budget. मान लीजिए कि आय और व्यय का अंतर शून्य अर्थात नगण्य के बराबर हो, जितना आमदनी हुआ लगभग उतना ही खर्च हो गया, तो ऐसे budget को संतुलित budget कहते हैं। तो इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। आइए अब समझते हैं अंतरिम budget क्या है। कई बार हम लोग सुनते हैं कि वित्त मंत्री अंतरिम budget पेश किए हैं, या कई बार सुनते हैं कि केंद्रीय budget या आम budget पेश किए हैं। आइए दोनों में अंतर समझते हैं। देखिए, ऐसा budget जो पूरे वित्त वर्ष के लिए न होकर मात्र कुछ महीनों के लिए पेश किया जाता है, ऐसे budget को अंतरिम budget कहते हैं। यह budget सामान्यतः चुनावी वर्ष में प्रस्तुत किया जाता है। अंतरिम budget के कुछ महीने बाद नई सरकार की ओर से पूर्ण budget पेश किया जाता है। 2014 में पी चिदम्बरम ने अंतरिम budget पेश किया था। उसके बाद चुनाव हुआ और बीजेपी की सरकार बनी। तो जब अंतरिम budget पेश किया जाता है तो कुछ महीनों के लिए पेश किया जाता है, क्योंकि अमूमन वह चुनावी वर्ष होता है जिसमें कुछ महीने बचे होते हैं और बाद में चुनाव होता है। तो ध्यान रखिए, चुनावी वर्ष में अंतरिम budget पेश किया जाता है। अंतरिम budget कुछ महीने के लिए इसलिए पेश किया जाता है क्योंकि यह स्थिति हो सकता है कि सरकार बदल जाए। जो पुराने वाले सरकार है जो budget बनाया है उसको आने वाला सरकार वो अपने तरीके से budget पेश करेगा, इसलिए अंतरिम budget कुछ महीनों के लिए पेश किया जाता है, जबकि आम budget या केंद्रीय budget पूरे वर्ष के लिए पेश किया जाता है। तो आपको स्पष्ट हो गया होगा कि अंतरिम budget कब पेश किया जाता है और क्यों किया जाता है। अंतरिम budget चुनावी वर्ष में पेश किया जाता है या कुछ महीनों के लिए पेश किया जाता है। देखिए, इसका दो नाम और है, इसे लेखानुदान या वोट ऑन अकाउंट कहते हैं। दूसरा मिनी बजट। मिनी बजट इसलिए कहते हैं क्योंकि यह कुछ महीनों के लिए बनाया जाता है, इसलिए इसे मिनी बजट कहते हैं। लेखानुदान इसलिए कहते हैं क्योंकि कुछ महीनों के लिए जब budget हम बनाते हैं उसमें जो होने वाला खर्च है वह खर्च जो है लेखानुदान के माध्यम से होता है। संसद द्वारा budget पास किए जाने तक अंतरिम budget के अंतर्गत होने वाला खर्च कहाँ से होता है? तो लेखानुदान से होता है। इसलिए अंतरिम budget को लेखानुदान अर्थात वोट ऑन अकाउंट एवं मिनी budget की संज्ञा दी जाती है। अनुच्छेद 116 में लेखानुदान का वर्णन है। देखिए, चुनाव के बाद पहली बार चुनाव भारत में कब हुआ था? 1951-52। तो 1951-52 के बाद पहली बार अंतरिम budget तत्कालीन वित्त मंत्री मोरारजी देसाई द्वारा 1962-63 ईस्वी में पेश किया गया था। तो सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। आइए समझते हैं केंद्रीय budget का मुख्य दस्तावेज कौन कौन होता है। पहला बजटीय भाषण, दूसरा वार्षिक वित्तीय विवरण, तीसरा budget का सार, चौथा वित्त विधेयक, पांचवा budget प्राप्तियां, छठा budget व्यय, सातवां अनुदान की मांग। budget भाषण के दो भाग होते हैं। वार्षिक वित्तीय विवरण, इसका वर्णन अनुच्छेद 112 में है। तीसरा budget का सार, budget जो है हमेशा संक्षेप में प्रस्तुत किया जाता है। चौथा वित्त विधेयक। आइए समझते हैं इसे। आने वाले वर्ष के लिए सरकार के सभी वित्तीय प्रस्ताव एक विधेयक के रूप में शामिल किया जाता है जिसे वित्त विधेयक कहते हैं। यह विधेयक प्रत्येक वर्ष budget पेश किए जाने के तुरंत बाद लोकसभा में पेश किया जाता है। वित्त विधेयक पेश किए जाने के 75 दिनों के अंदर संसद द्वारा इस पर विचार करके पास किया जाना और उस पर राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त हो जाना आवश्यक होता है। अगला budget प्राप्तियां, इसके बाद budget व्यय है और अंत में है अनुदान की मांग। देखिए, budget पेश करने के पहले सभी मंत्रालय, सभी समिति एवं स्वायत्त संस्था को एक सर्कुलर जारी किया जाता है जिसमें उनकी आवश्यकता के अनुसार मांग किया जाता है कि आपका कितना खर्च होने वाला है। ऐसी स्थिति में सभी मंत्रालय, समिति एवं स्वायत्त संस्था से एक पत्र प्राप्त होता है जिसमें उन लोगों का अनुदान की मांग होता है, जिसे डिमांड फॉर ग्रांट कहते हैं। आइए समझते हैं budget की तैयारी के बारे में। budget पेश किए जाने के 5 महीना पहले ही budget की तैयारी शुरू हो जाती है। अमूमन यह अगस्त सितंबर में शुरू होती है। budget जो है वित्त मंत्रालय तैयार करता है अथवा वित्त सचिव तैयार करता है। तो यहाँ याद रखना है, budget कौन तैयार करता है? तो वित्त मंत्रालय। अगर वित्त मंत्रालय नहीं तो वित्त सचिव तैयार करता है। अब तैयार होने के बाद budget की छपाई कहाँ होती है, आइए समझते हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति भवन में छपाई होती थी, लेकिन 1950 में budget लीक हो जाने के बाद यहाँ पे छपाई होना बंद हो गया। उसके बाद दिल्ली के मिंटो रोड स्थित सिक्योरिटी प्रेस, जो एक गवर्नमेंट प्रेस है, उसमें छपाई होती थी, लेकिन वर्तमान में नॉर्थ ब्लॉक में 1980 से छपाई हो रहा है। प्रारंभ में budget जो है अंग्रेजी में बनाया जाता था, अर्थात इसकी प्रिंटिंग जो है अंग्रेजी में होता था, लेकिन वर्ष 1955-56 से budget हिंदी में तैयार किया जाने लगा।
आज के डेट में budget द्विभाषी है, एक जो है अंग्रेजी में है, दूसरा जो है हिंदी में है। तो आप इसे ध्यान रखिए। हिंदी में कब से शुरू हुआ? तो 1955-56। आइए समझते हैं केंद्रीय budget पेश करने का समय। साल 2000 तक budget शाम 5 बजे तक पेश किया जाता था। देखिए, भारत का जो budget है ब्रिटिश मॉडल पर आधारित है, इसे आप ध्यान रखिए। यह परंपरा सर पेसिल ब्लैकेट ने 1924 ईस्वी में शुरू की थी। साल 2001 से budget 11 बजे पेश किया जाने लगा। पहली बार सुबह 11 बजे budget तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा द्वारा पेश किया गया। उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो आप इसे याद रखिए। देखिए, 2001 से budget 11 बजे पेश किया जाने लगा, तो आप यहाँ से याद रखिए 1 और 1 कितना होता है? 11 होता है। वर्ष 2017 से पहले budget फरवरी महीने के आखिरी दिन 28 या 29 फरवरी को पेश किया जाता था। वर्ष 2017 से इसे 1 फरवरी को पेश किया जाने लगा। तो आपको ध्यान रखना है ईयर भी दिन भी। यह budget तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली द्वारा पेश किया गया था। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आते हैं। आइए समझते हैं budget पेश करने का क्रम। देखिए, budget शब्द का उल्लेख हमारे संविधान में नहीं किया गया। budget शब्द का उल्लेख हमारे संविधान में वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में किया गया, जिसका वर्णन अनुच्छेद 112 में है। अनुच्छेद 112 में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति संबंधित मंत्रालय के मंत्री द्वारा संसद के दोनों सदनों में वार्षिक वित्तीय विवरण को रखेंगे। सबसे पहले लोकसभा में रखा जाता है और सेम डे राज्यसभा में रखा जाता है। तो आप इस क्रम को याद रखिए। आइए अब budget से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को समझते हैं। पहला, विश्व में सर्वप्रथम budget प्रोफेसर फिलिप द्वारा 1733 ईस्वी में पेश किया गया। भारत में सर्वप्रथम budget 18 फरवरी 1860 ईस्वी में जेम्स विल्सन, जो स्कॉटलैंड के रहने वाले थे, वायसराय परिषद के परिसर में पेश किया। उस समय भारत के वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे। तो आपको ध्यान रखना है, भारत में सर्वप्रथम budget कब पेश किया गया? 18 फरवरी 1860 ईस्वी में। किसने पेश किया? James Wilson. James Wilson कहाँ के रहने वाले थे? स्कॉटलैंड। इसलिए जेम्स विल्सन को भारतीय budget व्यवस्था का जनक कहा जाता है। पहला budget कहाँ पेश किया गया था? वायसराय परिषद के परिसर में। उस समय वायसराय कौन थे? Lord Canning. Bharat में 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलने वाले वित्त वर्ष की प्रारंभ 1867 ईस्वी में हुई थी, जबकि इसके पहले वित्त वर्ष 1 मई से 30 अप्रैल तक था। ओके फ्रेंड्स, अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, आजादी से पहले अंतरिम budget लियाकत अली खान ने पेश किया। यह budget 9 अक्टूबर 1946 से 14 अगस्त 1947 तक के लिए था। लियाकत अली का संबंध मुस्लिम लीग से था। आजादी के बाद पहला budget R.K. Shanmugam Shetty ने 26 नवंबर 1947 ईस्वी को पेश किया। यह budget 7.5 महीने के लिए था। यह budget 15 अगस्त 1947 से लेकर 31 मार्च 1948 तक के लिए था।
आज़ादी के बाद पहला गणतंत्र budget 28 फरवरी 1950 ईस्वी में जॉन मथाई ने पेश किया। भारत जो है जनवरी 1950 में गणतंत्र बन गया था। आज़ादी के बाद चुनी हुई सरकार के लिए CD Deshmukh ने 1951-52 में budget पेश किया। CD Deshmukh वित्त मंत्री के साथ साथ उस समय RBI के प्रथम भारतीय गवर्नर भी थे। CD Deshmukh भारतीय सिविल सेवा पास किए थे। अंग्रेजों ने उन्हें सर की उपाधि दिया था। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए। देखिए यहाँ पे चार प्रकार से आपको budget के बारे में याद रखना है। पहला, आज़ादी के पहले budget किसने पेश किया? तो लियाकत अली खां। दूसरा, आज़ादी के बाद पहला budget किसने पेश किया? तो RK Shanmugam Shetty. आज़ादी के बाद गणतंत्र भारत का पहला budget किसने पेश किया? तो जॉन मथाई। आज़ादी के बाद चुनी हुई सरकार के लिए पहला budget किसने पेश किया? तो CD Deshmukh. इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आएंगे। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, मोरारजी देसाई ने सर्वाधिक 10 बार budget पेश किया, जबकि 9 बार पी चिदम्बरम एवं 8 बार प्रणब मुखर्जी ने budget पेश किया। तो सर्वाधिक बार मोरारजी देसाई, दूसरे नंबर पर पी चिदम्बरम, तीसरे नंबर पर प्रणब मुखर्जी। देखिए, अपने जन्मदिन पर budget पेश करने वाले एकमात्र वित्त मंत्री मोरारजी देसाई थे, क्योंकि इनका जन्मदिन 29 फरवरी को होता है। तो 29 फरवरी को budget 2 बार उन्होंने पेश किया अपने जन्मदिन पर, एक बार 1964, दूसरा बार 1968। केसी नियोगी एवं हेमवती नंदन बहुगुणा दो ऐसे वित्त मंत्री थे जिन्होंने कोई budget नहीं पेश किया। संसद में budget पेश करने वाली एकमात्र महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हैं। उन्होंने 1970 में budget पेश किया था। मोरारजी देसाई के त्यागपत्र देने के बाद इंदिरा गांधी ने 1970 में budget पेश किया था। निर्मला सीतारमन पूर्णकालिक budget पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री है। यहाँ समझिए, पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? तो इंदिरा गांधी, लेकिन कुछ समय के लिए बनी। जबकि पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन बनी? तो वह है निर्मला सीतारमन। तो पूर्णकालिक पूछे तो आपको निर्मला सीतारमन बताना है, जबकि पहला वित्त मंत्री पूछे महिला के रूप में तो आपको इंदिरा गांधी। इनसे संबंधित एक महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए, भारत की पहली महिला रक्षा मंत्री इंदिरा गांधी, लेकिन यह पूर्णकालिक नहीं थी, कुछ समय के लिए बनी थी। जबकि भारत की पहली महिला पूर्णकालिक रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन है। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आएंगे। आइए अगला महत्वपूर्ण बिंदु को समझते हैं। ऐसे कितने प्रधानमंत्री हुए जो प्रधानमंत्री के साथ साथ वित्त मंत्री हुए? ऐसे 3 प्रधानमंत्री हैं, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, जो प्रधानमंत्री के साथ साथ वित्त मंत्री भी थे। ऐसे कितने प्रधानमंत्री हुए जो पहले वित्त मंत्री थे, बाद में प्रधानमंत्री बने? ऐसे कुल मिलाकर 4 हैं, पहले वित्त मंत्री थे, बाद में प्रधानमंत्री बने। पहला मोरारजी देसाई, दूसरा चौधरी चरण सिंह, तीसरा वीपी सिंह, चौथा मनमोहन सिंह। देखिए इसमें 3 का सरनेम सिंह है, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, वीपी सिंह, मनमोहन सिंह।
अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, ऐसे कितने वित्त मंत्री थे जो बाद में राष्ट्रपति बने, अर्थात पहले वह वित्त मंत्री थे, बाद में राष्ट्रपति बने। तो कुल मिलाकर दो हैं, एक है रामास्वामी वेंकटरमन अर्थात आर वेंकटरमन, दूसरा प्रणब मुखर्जी। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, उत्तराखंड डिजिटल बजट पेश करने वाला भारत का प्रथम राज्य है। हमारे देश में डिजिटल बजट पेश नहीं किया जाता है, लेकिन उत्तराखंड डिजिटल बजट पेश करने वाला भारत का प्रथम राज्य है। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, तत्कालीन वित्त मंत्री टीटी कृष्णाचार्य द्वारा वर्ष 1964-65 में पहली बार VDIS scheme अर्थात voluntary disclosure of income scheme के द्वारा काले धन को बाहर निकालने का प्रयास किया गया। इस स्कीम के माध्यम से यह बताया गया कि अघोषित आय को आप बताएं। अगला है महत्वपूर्ण बिंदु, वर्ष 1973-74 के बजट को ब्लैक बजट कहा जाता है। इस बजट में बजटीय घाटा 550 करोड़ था। यह बजट यशवंतराव बी चौहान ने 28 फरवरी 1973 ईस्वी को पेश किया था। यहाँ से दो बातें ध्यान रखिए। पहला, किस वर्ष के बजट को ब्लैक बजट कहा जाता है, तो आपको याद रखना है 1973-74। कब पेश किया गया? 28 फरवरी 1973 को यशवंतराव बी चौहान द्वारा। दूसरा, किस स्कीम के द्वारा काले धन को बाहर निकालने का प्रयास किया गया, तो आपको याद रखना है VDIS scheme. आइए अब रेल बजट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को समझते हैं। वर्ष 1921 में एकवर्थ समिति ने रेल बजट को अलग से पेश करने की सिफारिश की थी। इसका तर्क था कि रेल बजट जो है आम बजट से काफी बड़ा था, अर्थात उसका 85% था। इसलिए विलियम एकवर्थ समिति ने एक सिफारिश की कि इसे अलग से पेश किया जाए। इनकी सिफारिश को ध्यान में रखकर वर्ष 1924 से रेल बजट को अलग से पेश किए जाने लगा। तो आपको ध्यान रखना है कब से रेल बजट अलग से पेश किया जाने लगा, 1924 से। अंतिम बार 2016 ईस्वी में रेल बजट पेश अलग से किया गया। देखिए 2016 आते आते रेल बजट की जो ग्राफ थी काफी कम हो गया केंद्रीय बजट की तुलना में। इसलिए विवेक देव राय समिति ने सिफारिश की कि रेल बजट को आम बजट के साथ मिला दिया जाए। तो अंतिम बार 2016 में रेल बजट को अलग से पेश किया गया। यह बजट जो है तत्कालीन रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने पेश किया। आपको एक प्रश्न यहाँ से और याद रखना है कि रेल बजट पेश करने वाली एकमात्र महिला रेल मंत्री कौन है, तो वह है ममता बनर्जी, जो कि पहली महिला भी रेल मंत्री हैं। 1 फरवरी 2017 ईस्वी से रेल बजट को आम बजट अर्थात केंद्रीय बजट के साथ पेश किया गया। रेल बजट को केंद्रीय बजट के साथ पेश करने का सुझाव कौन किया था, तो विवेक देवराय समिति ने। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। आइए समझते हैं स्वतंत्र भारत के प्रथम 5 वित्त मंत्री के बारे में। पहला है R.K. Shanmugam Shetty, दूसरे क्रम पे दो लोगों का नाम है, एक है केसी नियोगी, दूसरा है जॉन मथाई। देखिए दोनों में अंतर क्या है जो समझाते हैं। पहले वित्त मंत्री कौन है? तो आर के शनमुगम चेट्टी, जिन्होंने budget पेश किया। दूसरे वित्त मंत्री कौन है? केसी नियोगी, लेकिन इन्होंने कोई budget पेश नहीं किया। budget किसने पेश किया? तो गणतंत्र भारत का पहला budget जो है जॉन मथाई ने पेश किया। तो आपको यहाँ से दो प्रश्न बन सकते हैं, ध्यान में रखना है। पहला, भारत के दूसरे वित्त मंत्री कौन है? तो आपको नाम याद रखना है केसी नियोगी। लेकिन भारत के दूसरे वित्त मंत्री कौन है जिन्होंने budget पेश किया? तो आपको नाम याद रखना है जॉन मथाई। यानी कि आपको ध्यान रखना है केसी नियोगी कोई budget पेश नहीं किए थे। तीसरे वित्त मंत्री हुए CD Deshmukh. CD Deshmukh, देखिए उनका क्रम याद करने का आसान तरीका है। देखिए सी जो है अंग्रेजी अल्फाबेट का तीसरा लेटर है, तो आप यहाँ से जोड़ के याद रखिए। चौथा टीटी कृष्णाचारी, तो चारी से चार याद रखिए। इनके इस्तीफा के बाद ही जवाहरलाल नेहरू ने भारत के लिए budget पेश किया। ऐसा करने वाले वो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। टीटी कृष्णाचारी का नाम एक घोटाला में आया था, जिसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू भारत के लिए budget पेश किए। ऐसा करने वाले वो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। उन्होंने 1958 में budget पेश किया था। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। आपको एक चीज और ध्यान रखना है, CD Deshmukh चुनी हुई सरकार के लिए budget पेश किए थे। CD Deshmukh 1951-52 में budget पेश किए थे। CD Deshmukh को अंग्रेजों द्वारा सर की उपाधि दिया गया था। यह एक सिविल सेवा अभ्यर्थी थे और उन्होंने सिविल सेवा उत्तीर्ण भी किए थे। इन सभी महत्वपूर्ण बिंदु को याद रखिए। आइए कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न को बना लेते हैं। पहला प्रश्न है, budget शब्द की उत्पत्ति किस भाषा में हुई? आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर ऑप्शन डी है, फ्रेंच भाषा। फ्रेंच भाषा के budget या बोगेट से हुई है। अगला प्रश्न है, budget का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ऑप्शन ए प्लास्टिक का थैला, ऑप्शन बी कपड़े का थैला, ऑप्शन सी चमड़े का थैला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी चमड़े का थैला। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता से पहले भारत का प्रथम budget किसने पेश किया? ऑप्शन ए है R K Shanmugam Chetty, option B Jawaharlal Nehru, option C CD Deshmukh, option D Liaquat Ali Khan. इसका आंसर ऑप्शन डी होगा, लियाकत अली खान। इन्होंने स्वतंत्रता से पहले भारत का budget पेश किया था। इनका संबंध मुस्लिम लीग से था। अगला प्रश्न है, जेम्स विल्सन ने भारत का प्रथम budget कब पेश किया? ऑप्शन ए 18 फरवरी 1660, ऑप्शन बी 18 फरवरी 1760, ऑप्शन सी 28 फरवरी 1860, ऑप्शन डी 18 फरवरी 1860। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 18 फरवरी 1860। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। यहाँ देखिए 18 है, यहाँ भी 18 है। अगला प्रश्न है, देश के कितने प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री रहते हुए budget पेश किया? ऑप्शन ए है 1, ऑप्शन बी है 2, ऑप्शन सी है 3, ऑप्शन डी है 4। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा 3। अगला प्रश्न है, 1 फरवरी को budget किस वर्ष से पेश किया जा रहा है? Option A 2016, option B 2017, option C 2018, option D 2019। आपको इसे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना इसका आंसर क्या होगा। अगला प्रश्न है, रेल budget को किस वर्ष से आम budget के साथ पेश किया जा रहा है? Option A 2016, option B 2017, option C 2018, option D 2019। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी 2017। अगला प्रश्न है, भारत का पहला आउटकम budget किस वर्ष पेश किया गया? Option A 2001, option B 2003, option C 2004, option D 2005। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 2005। अगला प्रश्न है, भारत का पहला आउटकम budget किसने पेश किया? Option A Manmohan Singh, option B P Chidambaram, option C Yashwant Sinha, option D Pranab Mukherjee. इसका आंसर ऑप्शन बी होगा पी चिदम्बरम। अगला प्रश्न है, किस वर्ष पेश किए गए budget को ब्लैक budget कहा जाता है? Option A 1963, option B 1973, option C 1983, option D 1993। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी 1973। 28 फरवरी 1973 को यशवंतराव बी चौहान ने पेश किया था। अगला प्रश्न है, शून्य आधारित budget अपनाने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन है? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Andhra Pradesh, option D Maharashtra. इसका आंसर होगा ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक बार budget किस वित्त मंत्री ने पेश किया? Option A R K Shanmugam Chetty, option B P Chidambaram, option C C D Deshmukh, option D Morarji Desai. इसका आंसर होगा ऑप्शन डी मोरारजी देसाई। इन्होंने 10 बार budget पेश किया, उसके बाद पी चिदम्बरम 9 बार पेश किया। अगला प्रश्न है, budget का हिंदी संस्करण पहली बार किस वर्ष पेश किया गया? Option A 1947-48, option B 1949-50, option C 1951-52, option D 1955-56। इसका आंसर ऑप्शन डी होगा 1955-56। यह budget जो है CD Deshmukh द्वारा पेश किया गया था। अगला प्रश्न है, गणतंत्र भारत का प्रथम budget किसने पेश किया? Option A R K Shanmugam Chetty, option B John Mathai, option C C D Deshmukh, option D Liaquat Ali Khan. इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जॉन मथाई। अगला प्रश्न है, किस वर्ष पहली बार budget सुबह 11 बजे पेश किया गया? Option A 2001, option B 2002, option C 2003, option D 2005। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 2001। यहाँ देखिए 1 और 1 मिलकर 11 बनता है। अगला प्रश्न है, budget पेश करने वाली भारत की प्रथम महिला कौन है? Option A Nirmala Sitharaman, option B Indira Gandhi, option C Sushma Swaraj, option D इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे आंसर ऑप्शन बी होगा इंदिरा गांधी। देखिए पूर्णकालिक budget जो है निर्मला सीतारमन ने पेश किया था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दो वित्त मंत्री जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने? ऑप्शन ए प्रणब मुखर्जी एवं Ramnath Kovind, option B R Venkataraman एवं रामनाथ कोविंद, ऑप्शन सी प्रणब मुखर्जी एवं आर वेंकटरमन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा प्रणब मुखर्जी एवं आर वेंकटरमन। अगला प्रश्न है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन तय करता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी वित्त मंत्री, ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष। आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, भारत में पहला शून्य आधारित budget किसने पेश किया? Option A Jawaharlal Nehru, option B Indira Gandhi, option C Manmohan Singh, option D Rajiv Gandhi. इसका आंसर होगा ऑप्शन डी राजीव गांधी। अगला प्रश्न है, budget एक लेखा पत्र है। ऑप्शन ए वाणिज्यिक नीति का, ऑप्शन बी मौद्रिक नीति का, ऑप्शन सी धन विधेयक नीति का, ऑप्शन डी राजकोषीय नीति का। इसका आंसर ऑप्शन डी होगा राजकोषीय नीति का। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला budget प्रोफेसर फिलिप किस वर्ष पेश किया? Option A 1731, option B 1732, option C 1733, option D 1734। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 1733। अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में budget की प्रतियां कहाँ छपती है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति भवन में, ऑप्शन बी दिल्ली के मिंटो रोड स्थित सरकारी प्रेस में, ऑप्शन सी साउथ ब्लॉक में, ऑप्शन डी नॉर्थ ब्लॉक में। इसका आंसर ऑप्शन डी होगा नॉर्थ ब्लॉक में। अगला प्रश्न है, budget किसके द्वारा पेश किया जाता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी वित्त सचिव, ऑप्शन डी वित्त मंत्री। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वित्त मंत्री। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में budget का वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 110, ऑप्शन बी अनुच्छेद 111, ऑप्शन सी अनुच्छेद 112, ऑप्शन डी अनुच्छेद 116। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा अनुच्छेद 112। अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में budget एक वित्तीय वर्ष के लिए पेश किया जाता है, वह कब से कब तक चलता है? ऑप्शन ए 1 मार्च से 28 या 29 फरवरी तक, ऑप्शन बी 1 मई से 30 अप्रैल तक, ऑप्शन सी 1 अप्रैल से 31 मई तक, ऑप्शन डी 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। इसका आंसर ऑप्शन डी है 1 अप्रैल से 31 मार्च तक। अगला प्रश्न है, railway budget पेश करने वाली भारत की प्रथम महिला कौन थी? Option A Indira Gandhi, option B Nirmala Sitharaman, option C Mamata Banerjee, option D इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ममता बनर्जी। अगला प्रश्न है, भारत के दूसरे वित्त मंत्री कौन थे? Option A John Mathai, option B R K Shanmugam Chetty, option C T T Krishnamachari, option D K C Neogy. इसका आंसर ऑप्शन डी है केसी नियोगी।
अगला प्रश्न है, वित्त विधेयक कब पेश किया जाता है? ऑप्शन ए budget के दौरान, ऑप्शन बी budget के पहले, ऑप्शन सी budget के बाद, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी budget के बाद। अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण अर्थात इकोनॉमिक सर्वे कब पेश किया जाता है? ऑप्शन ए budget के दौरान, ऑप्शन बी budget के पहले, ऑप्शन सी budget के बाद, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा budget के पहले, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, किस वर्ष budget दो बार पेश किया जाता है? ऑप्शन ए आपातकाल में, ऑप्शन बी लीप वर्ष में, ऑप्शन सी चुनावी वर्ष में, ऑप्शन डी कभी नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी चुनावी वर्ष में। उम्मीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक, शेयर एवं कमेंट करना मत भूलिए। यदि आपका कोई सजेशन है, कोई सलाह है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ओके फ्रेंड्स, यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।